महिलाओं को आत्म निर्फर बनाने उन्हें स्वरोजगार से जोडने प्रदेश सरकार द्वारा योजना बद्द रूप से कारी किया जा रहा है जिसकी वज़ा से पूरे प्रदेश में महिलाएं स्वरोजगार से जुड़ चुकी हैं बिलाई निगम के शहरी गोठान में योजना को धरातल पर देखा जा सकता है यहां अनेकों स्वर साहता समू की महिलाय रोजगार मुलक कारों से जुड़ी हुई हैं और लाब अरजित कर रही हैं गोठान में मविश्यों की देखरे की जिम्मेदारी भी महिलाओं पर है गोठ समय में गोठान में मुर्गी पालज शुरू किये जाने की भी तैयारिया चल रही है गोठान की गतिवीदियों उसकी उपयोगिता महिलाओं के स्वरोजगार को लेकर ग्रेंड एशियर निउज ने नगर निकम भिलाई के जन संपर्क अधिकारी पीसी सार्वा से चर्चा क जिन्हों ने इसके संचालन और उपयोगिता को लेकर विस्तार से जानकारिया दी हमारे साथ मौझूद है विलाई नगर निकम के जन संपर्क अधिकारी पीसी सार्वा जी जो हमें गोठान की पूरी गतिवीदियों यहां पर कारेरत महिलाओं प्लस जो यहां पर कई सारी गोम आता है वगरे भी हैं उनकी देख रेकोल का किस तरह से कारे किया जाता आई है हम हुनी से जानते हैं सार्वा जी सर्व पर हम यह पताई है कि गोठान का अरिया पर काफी बड़ा है तो महिलाओं को आत्म निरभर बनाने यहां पर किन की ने गतिवीदियों का संचालन किया जाते हैं देखे मानी मुख्य मंत्री जी की वांसन रूप और मानी मुख्य मंत अर्क्रीण का मातरों कि यहां से जो संचालन अंधारन जो यहां से जो सहरी कवठान का MmA डरी पर कते को इसके हैं निर्मान करें है उनके पास मसीन है इसके बनाने के लिए फुलों से भी साबुन बना रही है गुलाल बना है मसरू मुतादन कर रही है nda अभी मुर्गी पलन करने का ओंसेट हमने तयार किया हुँ है मश्री पलन के लिए joh तो शोटी डडवरी थी उसको तलाप का सवरुप दिया गिया है, इस प्रकार से तमाम एक्टियुटीटी जो जोड़ने के लिए वो है कि यहां के तर्फ पर काम चुकितने समय को कि आत्मंदिर यhos दोहारा देखा भी गया कि काफी कती बीधिया है कि यहां संचाली थो रहे हैं। इसे साथ महिला स्वासाहता समू अलग अलग महिला स्वासाहता समू है जो यहां पर काम करी है कि सजी में जो हैं दस महिला महिलाओं का ग्रूप होता है और दस महिलाएं अपने ग्रूप के साथ में काम करती हैं जैसे अगर पति निर्मान का काम हो गया तो उसके लिए अलग म इस प्रकार से 6-7 महिला स्वासायत असम्भू जो है इस गोठान में काम कर रही है और स्वरोजगार की दिसा आगे बढ़ेगी तुकि गोठान में मविशी भी मौजूद हैं आवारा मविश्यों की धर पकड़ पी जाते हैं यहीं लाके रखा जाता तो उनकी देख रहे का च टैम सेडूल बना हुआ है वो आते हैं और अपनी टीम के साथ में पूरे संसवाद्ण के साथ आते हैं त्रीका करन की बात हो चाहे किसी प्रकार की पस्मों की रोग की बात हो तो वो उनका ट्रिट्मेंट करते हैं आ करके चेकप करते हैं और यहीं इस पार्ट में आ करके उनके उप्चार के लिए जित्ता भी बेतर जो काम हो सकता है उसके लिए वो करते हैं हमारे यहां जो जित्ते भी पस्मों है वो अभी देते हैं यहीं करते हैं बड़ा प्यार भी अनौकों को हो जाता है और उसकी देखरेशा रहे एक लगातार जो है वह हमारे हां जो महिला स्वस्थास्ता थमूढ़ करते हैं कि यह भी देखा जाता है कि कई लोगों दोरा यहां पर अग्यात रूप से चारे आधी की व्यवस्ता की जाती है तो नगर निगम दोरा किस तरह की व्यवस्ता उपलब देकर आई जब पशू चारे उकले कर यहां गवठान में कोई कमी नहीं है यहां यहां पर नप्रक्ट अपर अगवा है और इसके लावा जो है जान दाता जो है बड़ी मातरा में यहां पर जो है गव सेवक जो है वो यहाँ पर दान करते हैं चाहे हरा चारा डेली यहाँ पर आता है और इसके अलावा जो सुखा चारा है वो बड़ी मात्रा में दान दाता दान कर रहे हैं और रेगुलर्टी में दान करते हैं जैसे कुछ कमी होती है तो दान दाता को पता चलता है कि यहां पर कुछ कमी है ऐसा महसूष होता है तो अपने से ही वह दान दाता जो है वह सबार है उनका धन्यवाद ग्यापीद करते है निगम के और से कि वह जो पशुध जो हमारे गव सेवक है वह हमारे लिए पशुध के लिए दान कर रहे हैं महिलां में आपके द्वारा बतायां कि गोठान में पांच्छे स्वासवाथा संभू इसका संचलन किया जाता है। यदि कोई और महिला स्वासाहता समू मतलब इसमें अपना कारे करना चाहे स्वालम्भी बनना चाहे तो उसके लिए कुछ माप दंदन निर्धारी ते क्या गोठान में काम के लिए पेके निश्चीत रूप से महिलाओं के जो समू है स्वासाहता समू की मेलां ये एक्शूल जो है राष्टी सहरी आजी का मिसन के अंतरगती महिला समू काम करती है और सभी महिलाओं को अलग-लग उनके काम के हिसाफ से उनके वर्गों के हिसाफ से नको बाटा जाता है उनकी किसमें है उनको रुची किसमें है यह सब आधी चीज़ों को देखा जाता है यह समापदन के अधार पर जो है चैनिक किया जाता है जो सभी मूर्गी पालन का कांसेट है जिसको सम्मू को इसका ज्यान हो इसको अनभव हो या उनको इसके नालेज हो और कई बार ऐसा भी होता ह किस तरह की सुधाय अभी आपको समझ में आता कि किस तरह की और सुधाय आपके उपलब्द कराए जाने की जरूबत है जिससे और मैलाई इस गौठान में से जूड़ करके इसका लाप लाप्त कर से दिखे मानी महापर जी और आयउक तुमयदय लगातारे हापपे गव्ठान में आकर निरेक्शन करते हैं आथि कि मानी विल्हाय जी भी हापपे आते हैं यह इनके लिए उन्होंने डीएब में फंड से राशी दी है तो यह मानी महापर्जी और आयक्तु महदय जो काम जिसके लिए तर्च पे ताकी महलाय आगे बढ़ सके और जो उनके डिमांड है कि यहां पे गठान में और क्या आदा क्या क्रेटिविटी कर सकते हैं तो यहां पे कोई विकास क कुई कामी नहीं है जो मांग होता है जो जरुवद की चीजां पे हैं व हो कि और कि यूलोय को जाती है तो इसके बाद में दूसरा क्राप लगाता है तो इस पधति पे लगातारी यह डियाशन का प्रोटेशन जिसको बोलते एंग वह चलता है अभी प्रोटेशन की पधती वह प्रश्वाजी में एक फशल हो चुकी है दूसरी फशल के हम तैयारी कर रहे हैं और इसके लिए जो थरहा जिसको बोलते हैं जो ट्रास्प्लांट जिसको बोल सकते हैं वह किया जा चुका है और यह फशल जो है आपको एक दो महिने में जो है वह दिखने लग जाएगा और का उपयोग भी यहां पर किया जाएगा वह उगाने का काम चर्र है मक्का जैसे चीजें हैं वह भी उगा चुके हैं और यह वैसाय जो है क्राप रोटेशन की पत्रती में चलता है इसलिए अभी वह सिर्ट सोविंग हो चुकी है सारवाज यह कंतिम सवाल की गोठान के कार् जन्मी होती है और हमारे भूखन में अब हमारे सारे अक्टिविटी जो है और सारे सुधाय जो है वह यहां पर दियो है हमने पहले जब काउठान का कांसेप था सहीरी का उठान जब नहीं बना था तो यह जो इस पार्ट आप देख रहे हैं वह सपार्ट कच्रे से पटा आज ये इस पार्ट जो है हर्याली से भरा हुआ है यहाँ पे पूरे गतिविधिया संचालित हो रही है कहीं कोई कच्छरे जैसे नाम नहीं रहा है इसके अलावा जो है भी हमने प्लांटेशन अच्छे से किया हुए जो मट्की पधती से किया देशी मट्की पधती है इसके अलावा जो है गाय लोग को पशुलों को चाया देने के लिए सेट का निर्मान हुआ है इसके अलावा जो बोर है पानी देने के लिए उनके पेजल उपलब्भ कराने के लिए वह हुआ है फाइटोराट एक हमारे हां सिस्टम है जो फाइटोराट जो होता है जो गंदे पा और तमाम ऐसे चीजें हैं जो पशों को लिए बहुंँ ज़्यादा जरुवत हैं और महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए जरुवत हैं वो सारी सुधाय जो हैं वो यहां पर उपलब है यह थी हमारे साथ नागर निगम के जनसंपर कादिकारी पीसी सारवाजी जिनों ने श शुचारे को लगातार रूपलब्द कराते रहते हैं इसके अलावा यहां पर पाच्छे स्वासाता समू की महिलाओं भी जूड़ी हैं जो गोठान के संचालन शुरू होने के बास से काफी लाभंदीत हो रही हैं लगातार नयने कारे किये जा रहे हैं निगम आयुदारा लगातार गोठान के मॉनिटरिंग की जाती है इसका लाभ भी बड़ी संख्या महिलाओं को मिल रहाने वाले समय में भी गोठान में अन्य गतिवी दिया को संचालन के लिए नगर निगम द्वारा रूप रेखा तयार की जा रही है ताकि अन्य महिलाओं को भी यहां पर र संख्या मुदाइक संघटिका सुलोचना धनकर जी जा इनकी देख रहें को पूरी जतिवीदियों का संचालन होता में बताएं किस तरह कि यहां भी जतिवीदिया संचालनी थोड़ी मैना किस तरह से लाभाननी थोड़ी सर होली के समय ने गुलाल बनाया सौ किलो गुलाल पूलों से जो पांच शे मंदीरों से आ रहा है उसको भी बना के उलोग भिक रहे के उसमें भी उनको लाभांस मिला फीर साबून भी बना रहे है साबून कभी ट्रेनिंग लिए साबून बनाना भी चालू के है साबून कुछ नगर नीगम के भी अधिकारी लेके गए हैं होई है तो कि बड़ी संख्या में यहां. आपको क्या लगता है कि और कि स्थाantengin का पर ही जानी डोड़ाना ? सर सबजी लगाया जा रहा है अभी चालू किये हैं पहले ठंड में जो लगा थो निकल गया अब ग्रिश मरीतु का चालू हुआ है लगाना फिर मचली पालन कभी है सर वो तलाब भर जाता है तो फिर लोग मचली भी उसमें डालेंगे उससे भी इनको लाब प्राप्त होगा स सर दसमूं के हैं 30 महिला कंटीनु यहीं थी हमारे साथ सुलोचन धंकर जी जिंके दारामें तमाम तरह की जानकारिया दी गें कितनी महिलायां जोड़ी हैं कितनी लाभानमीत हो रही है निगम प्रसासन को चाहिए कि महिलाओं को आश वरोजगार से जो नए कतिविदियाए दोबने कि ज़रूवत है ताकि घरों में बैठी स्वरोजगार के लिए यहां वहां का परैशान हो री महिलाएं महिलाओं को इस्थाई रूप से यह शेरी कोठान में स्वरोजगार से महिलाइं उस्वरोजगार से जूर सके और लाफानमीत हो सब्सक्राइब Grand Asian News के लिए संजय दूने